Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने बिजनेस स्टडी का जो हमारा सैम्पल पेपर आया है cbse की तरफ से 2003 के एग्जाम के लिए, उसका Exam Pattern देखने वाले हैं, यानी कि किस टाइप के कितने क्वेश्चंस आने वाले हैं और हमें अपनी तैयारी कैसे करनी है। तो सबसे पहले गाइस अगेन वेटेज से स्टार्ट करूंगी कि वेटेज आपकी बुक की कैसी है, आपको पता होना चाहिए। हर एक चैप्टर की वेटेज कितनी है आपको पता होना चाहिए और उसी अकॉर्डिंग आपको तैयारी अपनी ज़ोरदार करनी है, राइट right? वैसे तो आपको सारी चीज़ें करनी है, बताऊंगी क्यों करनी है, उसके पीछे रीज़न क्या है, लेकिन वेटेज पहले जानते हैं। सो गाइस आपके जो फर्स्ट थ्री चैप्टर्स हैं जिसमें nature, principle and business environment है, टोटल 16 मार्क्स की वेटेज रखता है। प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग 14 मार्क्स में है। डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग गाइस आपका 20 मार्क्स में है। तो अगर आप इसको कवर करोगे तो 50 मार्क्स का आपका पार्ट ए, क्योंकि अब बुक दो पार्ट्स में डिवाइड है, पहले एक ही होती थी। 50 मार्क्स में आपका ये है, जबकि financial management and financial market आपका 15 मार्क्स में है, दो चैप्टर्स। वहीं marketing management and consumer protection भी 15 मार्क्स में है, ठीक है। तो 30 मार्क्स की आपकी सेक्शन मतलब पार्ट बी बुक है जो आ रही है, टोटल 80 मार्क्स है। तो आप देख सकते हो डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग काफ़ी अच्छी दो चैप्टर्स है, लेकिन वेटेज 20 मार्क्स के लिए रखी है। अगेन यहाँ पर भी मतलब हर एक चैप्टर को काफ़ी अच्छी वेटेज दी गई है, राइट। इसके बाद गाइस बात करेंगे क्वेश्चंस की कि कितने क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो 20 क्वेश्चंस गाइस आएंगे 1 मार्क के, टोटल वेटेज रहेगी 20। और सबसे हैरानी की बात है कि इसमें कोई चॉइस नहीं है, 1 मार्क के क्वेश्चंस में कोई चॉइस नहीं है, यानी कि आपके एमसीक्यूज जो आने वाले हैं उसमें कोई चॉइस नहीं है। आपके कंसेप्ट अच्छी तरीके से क्लियर होने चाहिए, तभी आप एमसीक्यूज को अटेम्प्ट कर पाओगे। चॉइस की कोई गुंजाइश ही नहीं है कि भाई मुझे ये नहीं आता मैं ये कर लूँगी, वो चीज़ नहीं हो सकती क्योंकि चॉइस ही नहीं है। तो आपको अपने बिजनेस के कंसेप्ट अच्छी तरीके से अपने माइंड में बिठाने हैं, अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड करने हैं गाइस, क्योंकि अंडरस्टैंड बेस्ड पेपर होता है, लर्निंग होती है प्लस अंडरस्टैंडिंग होती है, तो दोनों चीज़ें चाहिए क्योंकि चॉइस नहीं है यहाँ पे। 20 मार्क्स अगर आपको अच्छे से स्कोर करने हैं तो अच्छे से पढ़ाई करनी है। उसके बाद 4 क्वेश्चन गाइस आएंगे आपके 3 मार्क्स के, ठीक है, जिसमें 2 क्वेश्चंस में चॉइस होगी, इन्होंने यहाँ रहम करा। उसके बाद 6 क्वेश्चंस आएंगे आपके 4 मार्क्स के, जो वेटेज रखते हैं 24, इसमें भी 2 चॉइस होगी। इसके बाद गाइस 4 क्वेश्चन आएंगे आपके जो लेंदी बड़े 6 मार्क्स वाले, और इसमें भी 2 क्वेश्चंस में चॉइस आपको मिलेगी। सो गाइस इस तरीके से आपको अपने एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है। आपको पता होनी चाहिए कि कितने क्वेश्चन कैसे वाले आने वाले हैं, चैप्टर वाइज क्या मतलब आपका कौन सा क्वेश्चन कैसे आया, वो मैं आपको सैम्पल पेपर जब कराऊंगी तब आपको बताऊंगी कि किन किन चैप्टर से 6 मार्क्स का क्वेश्चन आया, किन चैप्टर से 4 मार्क्स का और किन चैप्टर से 3 मार्क्स का, ताकि आप उसे और अच्छी तरीके से अपने चैप्टर्स को कर सको। अगर फिर भी गाइस आपके माइंड में कोई भी टॉपिक रहता है या कोई भी कंसेप्ट रहता है जो नहीं समझ आ रहा, तो आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabitamassey, या फिर यूट्यूब पर कमेंट के थ्रू।
और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करे बिना बिल्कुल नहीं जाना, और गाइस सब्सक्राइब करना चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना for new more videos. Thank you.